हलो गाइस एक अच्छे फूटबोलर बनने के लिए क्या क्या स्किल आपके पास होना जारूरी है तो फ्रेंड्स एक अच्छे फूटबोलर बनने के लिए आपके पास बॉल कंट्रोलिंग अच्छा होना चाहिए बॉल पासिंग एकुरेसी बहुत अच्छा होना चाहिए और और उसके साथ dribbling skill आपकी बहुत smooth होना चाहिए और last में आपका finishing accuracy बहुत अच्छा होना चाहिए ताभी आप अच्छे footballer बन पाओगे तो friends यह सरे चीज कर पाओगे जब आपके पास stamina होगा अगर आपके पास stamina नहीं है तो यह सरे चीज नहीं कर पाओगे 5-10 मिनिट करने के बत ठक जाओगे तो friends इस वीडियो को आप लास तक देखिए आप लोगों को कुछ exercise बताएंगे जो आपके stamina को increase करने के लिए बहुत ज्यादा help करने वाले हैं तो friends आपको यह बात हमेशा ध्यां रखना है जाब भी आप speed रानी या बोट बोल खेलने जाओगे उससे पहले आपको minimum 10 minutes तक warm up कर लेना चाहिए ताकि आपकी बोडी में किसी तरह की injuration आये कर दिए से खらब सियाने 7-20 बाइब आपको कर दो में कि पया हमादा के बाता है झाल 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 प्रिंट्स आपको भी इसी तरह से सुला मेटर तक रानिंग करना ताकि आपका रानिंग स्पीड थोड़ा से इंक्रेज हो और आप पहले से बेटार स्पीड में रानिंग कर पाए फुटबल खेलने के टाइम कभी आपको स्लो रानिंग करना पड़ता है और कभी स्पीड में रानिंग करना पड़ता है कभी कभी आगे में करना होता है और कभी पीछे भी रानिंग करना होता है तो फ्रेंट्स अब अगर एक्स एक्सरसाइज को फोलो कारोगे तो बहुत ही हेलफूल मिलने वाल है जिग चेक एंड रानिंग एक्सरस्ट्राइज तो फिर्ट अब इस एक्सरस्ट्राइज से यह फाइदा मिलेगा जब आप वोल्ड रिबल करके आप डिपेंडर को बीट करना चाहते हो तो फिर्म उसमें आपकी रानिंग स्पीड ज्यादा होना चाहिए तबी आप हाइनी एंड रानिंग एक्सरसाइज तो फिर्ट इस एक्सरसाइज का यह फाइदा है जब आप इंस्टेंडली रानिंग स्पीड को बूस्ट करना चाहते तो उस चीज़ के लिए आपको बहुत ही हेल्प करने वाले है तो फ्रेंट्स यह कुछ रानिंग एक्सरसाइज तो है जो आपकी रानिंग स्पीड और इस्ट्रमिना को इंक्रीज करना के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करने बाले है फ्रेंट्स आप इसे अगर रेगूलर्य थार्टी डिज सक फॉलो करोगे तो आपकी रानिंग तक एजीली फुटबोल खिल पाओगे फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसे लगे कमेंड में जरूर लिखना और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर से कर देना आपकी एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है और चैनल पर नए आया है तो जरूर से चैनल को सब्स स्क्राइब कर दो